मेरे पहरे देश्वासियों कल 28 फरवरी को नेशनल साइंस डे है ये दिन रमन इफेक्ट की खोच के लिए भी जाना जाता है मैं सीवी रमन जी के साथ उन सभी वेज्ञानों को आदर पुरवक स्रद्धान ली देता हूं जिनोंने हमारी साइंटिफिक जर्रे को सम्रिद्ध बनाने में अपना महत्वपण योगदान दिया है साथियों हमारे जीवन में सुगमता और सरलता में टेक्नलोजी ने काफी जगह बना ली है कौन सी टेक्नलोजी अच्छी है किस टेक्नलोजी का बहतर इस्तिमाल क्या है इन सभी विश्यों से हम भली भाति परिचित होते ही है लेकिन ये भी सही है कि अपने परिवार के बच्चों को उस टेक्नोलोजी का आधार क्या है उसके पीछे की साइस क्या है इस तरफ हमारा ध्यान जाता ही नहीं है इस साइस डे पर मेरा सभी परिवारों से आगरह है कि वो अपने बच्चों में scientific temperament विक्सित करने के लिए जरूर छोटे-छोटे प्रयासों से शुरू कर सकते हैं अब जैसे दिखता नहीं है चश्मा लगाने के बाद साफ दिखने लगता है तो बच्चों को आसानी से समझाए सकता है कि इसके पिछे विज्ञान क्या है सिर्फ चश्में देखें आनंद करें तरह नहीं अभी आराम से आप एक छोटे से कागज पूरे उसे बता सकते हैं अब वो मोबाइल फॉन क्यों करता है कैसे काम करता है रिमोट कंट्रोल कैसे काम करता है सेंसर क्या होते हैं यह scientific बाते इसके साथ-साथ घर में चर्चा में होती है क्या हो सकती है बड़े आराम से इन चीजों को घर की रोजमरा की जिन्दकी के पीछे क्या साइस की वो कौन सी बात है जो यह कर रही है इसको समझा सकते हैं उसी प्रकार से क्या कभी हमने बच्चों को लेकर के आस्मान में एक साथ देखा है क्या रात में तारों के बारों में जरूर बाते हुई हो, विविंतर के कॉंस्टे इलेशन्स दिखाई देते हैं, उनके बारे में बताएं, ऐसा करके आप बच्चों में फिजिक्स और एस्ट्रोनोमी की प्रती नयारू जान पैदा कर सकते हैं, आजकर तो भहुत सारी FB हैं, जिस कि आप अपने कॉसल और साइन्टिफिक केरेक्टर का इस्तिमाल राष्ट निर्मार से जुदे कारियों में भी करें, ये देश के प्रती हमारी कलेक्टिव साइन्टिफिक रिस्पॉंसिबिलिटी भी है, जैसे आजकर मैं देख रहा हूं कि हमारे स्टार्ट अप्स वर्च कि इस दोर में ऐसे ही एक वर्चुल लेब बच्चों को ध्यान में रखते हुए बनाई जा सकती हैं, हम वर्चुल रियालिटी के द्वारा बच्चों को घर में बैठे, केमेश्ट्री की लेब का अनुभावी करा सकते हैं, अपने सिक्षकों और अभुभावकों से मेरा आ आग रहे हैं कि आप सभी विध्यारत्यों और बच्चों को सवाल पूछने के लिए प्रोचाहित करें, और उनके साथ मिलजूल कर सवालों का सही जवाब तनासे हैं, आज मैं कोरोना के खिलाब लड़ाई में भारतिय विज्यानिकों की भूमिका के भी सराना करना चाहूं उनके कड़े परिश्रम के वज़े से ही मेड इन इंडिया वैक्सिन का निर्मान संभव हो पाया, जिससे पूरी दुनिया को बहुत बड़ी मेदद मिली है, साइंस का मानवता के लिए यही तो उभार है